ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने बारे हैं तीस सितंबर सुमबार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्त दित करेगी संतान की तरफ से उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाचार आपको मिल सकता है आपका सिद्धान्तवादी दरश्टिकॉन समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है साथी धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियों में आज आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा प्रॉपर्टी सम्मंदित कोई रुका हुआ काम पूरे हुनी की आज संभाव ना है दोस्तो आज के दिन का समय आपको अच्छे बुरे की समझ दे रहा है साथी भग्य और संतान सम्मंदित कामों में भी सुविधा प्रदान कर रहा है आपका विवेक और आदर्स वादे स्वयभाव आपके लिए आज महत्पपूर्ण उपलब दियां दिलाएगा दोस्तो आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक हैं जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे और संबंदों में भी काफी सुदार आएगा सभी काम आज सांतिपूर्ण तरीके से संपन होते हुए चले जाएंगे दोस्तो भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में साहक रहेगा आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे बढ़ने और अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में मदद करेगी दोस्तो घर में किसी धार्मिक उत्सव के आयोजन की भी आज योजना बनेगी आप दोबारा से अपने आपको तरोताजा महसूस करेंगे साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुधार आ जाएगा जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जैपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों किसी भी प्रकार की उधारी से आज दूर रहें धनके लेंदेन संबंदी कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं कोई भी काम करने में ज्यादा सोच विचार में समय ना लगाएं इससे समय आपके हाथ से निकल सकता है सामाजिक रिस्तों को मदुर बना कर रखना आवश्चक है कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती हैं जिसकी वज़े से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे अपने स्वयभाब को पॉजिटिव बना कर रखें दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान देने की आवश्चकता है कि आपके सरल स्वयभाब का कुछ लोग नाजायज फायदा उठा सकते हैं जिससे आपकी मन इस्थिती कुछ विचलित हो सकती है दूसरों के मसले सुल जाने में आपके कई महत्पपूर्ण काम भी रुख सकते हैं दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है तो अवश्चे पूरा करें नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड़ सकती हैं और कुछ लाबदाएक मोके भी आपके हाथ से निकलने की आज संभाव ना है दोस्तों साथ साथ दिखावे की प्रवर्टी से भी आप दूर रहें इस समय धन संबंदी कुछ नुकसान दाएक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं इसलिए किसी भी प्रकार के निवेस को आज फिलाल टाल दें संपत्ति संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के साथ संबंद खराब ना हो बच्चों की गत्य विदियों पर ध्यान रखने की अतियावशक है उनके कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिशानी में डाल सकती है उन्हें शकारातमक कारों में व्यस्त करना अतियावशक है जो उनके भविश्य के लिए काफी लाबदाएक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है दोस्तो घर का माहौल अनुशासित और आज खुसन मा रहेगा प्रेम संबंदों में मर्यादा बना कर रखना आवशक है आपकी समस्याओं को सुल्जाने में आपके जीवन साथी वे बच्चों का पूरा शेयोग रहेगा जिससे आपका आत्म विश्वास काफी अच्छा बना हुआ रहेगा दोस्तो नजवी के जिस्तेदारों से मेल मिलाप और घूमने फिरने का आज प्रोग्राम बन सकता है जिससे घर परिवार में वातावरन, खुसनमा और सुकत बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कार रहे इस्थल पर लिए गए ठोस निर्णे बहतरीन साबित होंगे और कामियाबी भी आपको अवश्य मिलेगी आज मार्केटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कारों में समय अधिक व्यतीत करें शेयर वे रिस्ग प्रवर्ती वाले कामों से दूर रहें आपके साथ छल या धूका धड़ी हो सकती है नोकरी में किसी प्रकार के इस्थान परिवर्तन या तबादली की भी आज इस्तितियां बन रही है कार्रे इस्थल पर किसी पडोसी के दुआरा लड़ाई जगडे जैसी इस्तिति बन रही है कुछ कानूनी या निवेस संबंदित जटिलताओं का भी आज आपको सामना करना पड़ सकता है वेवसाइक कार्रे प्रणाली में बदलाव लाना आपके लिए आवश्चक है जिससे और अधिक बहतर परिणाम आपको हांसिल हो सकें दोस्तों वेवसाइक प्रतिष्ठान में अनुबवी और परिवार के वरिष्ट जनों की अनुमती और सहमती से कार्रे करने से काफी समस्यें आसानी से हल हो जाएंगी धन के लेन देन सम्मंदित कार्रे में अचानक से कोई लाबदाइक इस्तिती आज बनेगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तो कारे छित्र में जो आप बदलाव सम्मंदित योजनाएं बना रहे हैं उन सभी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं हैं इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस सम्मंदित कार्रों में लगाएं वर्तमान गतिविदियों पर अपना ध्यान केंजिर्ट करें आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु फिर भी दिन चरिया को विवस्तित बना कर रखना आपके लिए अतियावशक है इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अ पादिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव का शक्कर मिले दूद से अभिशेक करें और शाती साथ अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तों ऐसा करने मात्र शेही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आप भगवान भुलेनात अवश्य ही पूर्ण करेंगे दोस्तों आप इस प्रकार शुपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेस लब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान भुलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेनात अव झाल वाद